नमस्कार, आप देख रहे हैं टीवी ट्वेंटी फोर न्यूज और मैं इस समय मौजूद हूँ मऊ जिला में। मऊ जिला में यहाँ पे अगर बात करें, यहाँ पे आंदोलन चल रहा है, एम्बुलेंस कर्मी है 102, 108, जितने भी एम्बुलेंस कर्मी हैं यहाँ पे लगातार तीस तीन दिन हो गए इनको आंदोलन करते हुए। इस बात का आंदोलन ये कर रहे हैं कि जो सबसे बड़ी समस्या है इन आंदोलनकारियों का, जो भी ये काम करते हैं उस संस्था में, जो भी एम्बुलेंस कर्मी है, स्वास्थ्य संबंधित जो भी काम करते हैं, इनकी सबसे बड़ी जो समस्या है वो वेतन वृद्धि को मांग को लेकर है। जो ठेका प्रथा है, जो सरकार की तरफ से एक ठेका प्रथा लागू कर दिया गया है, कभी-कभी क्या होता है कि ठेका प्रथा में क्या होता है कि सैलरी इनकी दो-दो महीने तीन-तीन महीने रुक के आती है और ये कहीं ना कहीं जीवन यापन करने के लिए बहुत ही बुरी स्थिति में आ जाते हैं। उस चीज़ को लेकर इन लोगों का धरना प्रदर्शन चल रहा है। इनका धरना प्रदर्शन चल रहा है अपनी मांग को लेकर, अपने हक की लड़ाई आज जो लड़ रहे हैं, तो उनके लड़ाई लड़ने का तरीका है ये। और काफ़ी शांति ढंग से ये लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। यहाँ पे जो महा आंदोलन, अगर देखिए वहाँ पे सीधे सामने एक बैनर लगा हुआ है, आप उसको कैच करेंगे कि एक बैनर लगा हुआ है महा आंदोलन, जो तेईस तारीख चौबीस, तेईस चौबीस तारीख से ये चलकर और आज यहाँ पे पहले इनका धरना प्रदर्शन जो था वो बापू इंटर कॉलेज कोपागंज में चल रहा था। आज जो धरना प्रदर्शन वहाँ पे रात में कुछ ऐसी घटनाएं हुई इनके साथ और ये लोग धरना प्रदर्शन इस समय महिला हॉस्पिटल के पास कर रहे हैं जो मऊ में है। तो इनकी मांग को लेकर अगर इनकी मांगे हैं सरकार से, इनके तमाम मुद्दे हैं, जब आप परेशानियां आपके साथ होती हैं, बहुत ऐसे लोग हैं जो, जो शादीशुदा हैं, बहुत इनके बच्चे हैं, जब उनकी वेतन वृद्धि नहीं होती है, महंगाई बढ़ती जा रही है और वेतन वृद्धि नहीं हो रही है इनकी, इनकी तनख्वाह, इनकी सैलरी दो दो महीने तीन तीन महीने रुक जाती है। और इनको एक ठेका प्रथा जो चल रहा है इस समय अगर देखा जाए, हमारे यहाँ नेता ठेका प्रथा पे नहीं है, हमारे यहाँ के मंत्री ठेका प्रथा पे नहीं है, हमारे यहाँ के एमपी, एमएलए, सीएमओ, बड़े बड़े डॉक्टर ठेका प्रथा पे नहीं है, हमारे यहाँ डीएम साहब ठेका प्रथा पे नहीं है, हमारे यहाँ के कोतवाल साहब ठेका प्रथा पे नहीं है, हमारे यहाँ के एसपी साहब ठेका प्रथा पे नहीं है, हमारे यहाँ मोटी मोटी जो रकम लेते हैं, करोड़ों करोड़ों लाखों लाखों रुपये जिनको रकम दी जाती है, वो ठेका प्रथा पे नहीं है। मगर जो रात दिन जमीनी स्तर से जो लोग काम करते हैं, गांव गली से लोगों को, मरीजों को ढोने का काम करते हैं, रात दिन चलने का काम करते हैं, वो ठेका प्रथा पे रहेंगे। जो लोग जमीनी स्तर से जुड़ कर काम करते हैं हमारे देश में, वो लोग ठेका प्रथा पे रहते हैं। और ये कहीं ना कहीं ये शासन प्रशासन की बहुत बड़ी चूक है कि जब आप एक रोजगार तो देते हैं, रोजगार के नाम पे इन लोगों को फंसा के, अगर देखा जाए तो फंसा के रखा जाता है, इनसे 24-24 घंटे काम कराए जाते हैं, इनसे 30-30 दिन तक काम कराए जाते हैं, मगर इनको सैलरी के नाम पे जो मिलता है वो किसी से छुपा नहीं है कि इनको क्या मिलता है। और रही बात ठेके की, तो ये बिल्कुल नाजायज़ है कि आप किसी भी कर्मचारी को ठेके के तहत, क्योंकि ठेके में क्या होता है कि कंपनियां आज 400 एम्प्लाइयों को देखने के लिए आता है कि 400 एम्प्लाई आज बाहर कर दिए गए, 200 एम्प्लाई।
आज बाहर कर दिए गए, बिना कोई नोटिस के, बिना कोई इनको लेटर दिए, बिना कोई सूचना दिए। बहुत ऐसे केसेस आते हैं और वो लोग फिर आंदोलन की तरफ चले जाते हैं, फिर आंदोलन पे उनको लाठी चार्ज किया जाता है, पुलिस फोर्स लगाया जाता है और इनको हटवाने की कोशिश की जाती है, आंदोलन को कुचलने की कोशिश की जाती है, जबकि बिल्कुल ये गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर आप जिससे काम करा रहे हैं, आप जिससे रोजगार दिए हैं, तो कहीं ना कहीं ये लोग 24 घंटा रात दिन लग कर मेहनत करने के बाद और इनको जो सैलरी मिलती है वो किसी से छुपा नहीं है, काफ़ी मतलब हद तक देखा जाए तो बहुत ही कम है। और यहाँ पे इन लोगों का आंदोलन है, इस आंदोलन को देखा जाए तो सही है, जब आप किसी भी चीज़ से, किसी भी आंदोलन एक ऐसा रास्ता है जहाँ पे अपनी बात को कहना होता है। जब आप किसी भी अधिकारी से, किसी भी शासन से, किसी प्रशासन से जब आप आवेदन करते हैं, गुहार लगाते हैं, जब सुनवाई नहीं होती है, तब यहाँ पे लोग आंदोलन की तरफ जाते हैं। और ये आंदोलन इस समय कर रहे हैं एम्बुलेंस कर्मी हैं, जो पूरे मऊ जिला के एम्बुलेंस कर्मी हैं। इनकी मांग है कि ठेका प्रथा को ख़त्म कर दिया जाए, हमको एनएचएम की तरह रखा जाए, हमारी सैलरी टाइम से मिले और हम लोगों का जो भी लोगों का कभी इस कंपनी में ट्रांसफ़र, कभी उस कंपनी के तहत, कभी उस कंपनी में ट्रांसफ़र, ये चीज़ें सारी ख़त्म की जाए और हमारी मांगों को मांगा जाए। आप लोगों का जो आंदोलन चल रहा है, किस मुद्दों को लेकर आंदोलन चल रहा है? खड़े हो जाइए आप लोग। जो आंदोलन आपका आज ये दे रहे हैं आप लोग, मेन मुद्दा क्या है आप लोगों का?
जी। हमारा मुद्दा ये है कि हमारी नौकरी सुरक्षित की जाए और हमारा कोई वेतन जो है वो फिक्स किया जाए और समय समय पर जो महँगाई भत्ता मिलता है वो मिला जाए।
बिल्कुल,
जी हमारे वेत हमारा वेतन कोई सही नहीं है।
आपका जो आप लोगों का जो वेतन मिलता है वो कितना मिलता है?
अगर हम टारगेट पूरा नहीं करेंगे तो कभी पाँच हज़ार कट जाएगा तो कभी तीन हज़ार कट जाएगा, कभी दस हज़ार, कभी आठ हज़ार।
अच्छा,
मैक्सिमम दस हज़ार, आठ हज़ार, यही तनख्वाह हमारी।
तो ये कट क्यों जाता है?
कट इसलिए कहा जाता है कि हमारा केस का टारगेट होता है, दस केस, पंद्रह केस, बीस केस टारगेट होता है। अगर केस नहीं करते हैं तो हमारी सैलरी काट दी जाती है।
मतलब आप लोग टारगेट पे काम करते हैं।
जी, टारगेट पे करते हैं।
ये क्या पंद्रह केस, दस केस, तो ये क्या ऊपर से आप लोगों को केस ये जो टारगेट दिया जाता है क्या? किन लोग, कौन लोग हैं ऐसे जो टारगेट देते हैं कि पंद्रह केस लेकर आओ? अगर मान लीजिए दिन का हमें चार केस मिला, फिर उस स्थिति में आप लोग क्या करते हैं?
चार केस मिला है तो हमको पंद्रह केस करना है, नहीं करेंगे तो डांट फटकार लगेगी, सैलरी काट ली जाएगी महीने में।
महीने की सैलरी।
आपको नहीं मिलेगा, कोई बुलाएगा नहीं तो कैसे करेंगे?
अब यही तो वही तो अब देखिए, फर्जी केस कराया जा रहा है दबाव बना के, गाड़ियाँ दौड़ाई जा रही हैं, ढाई ढाई सौ डेढ़ डेढ़ सौ किलोमीटर गाड़ी दौड़ाई जा रही है।
फर्जी केस बनाए जाते हैं आप लोगों से, फर्जी केस बनाकर और आप लोगों की गाड़ियाँ दौड़ाई जाती हैं और आप लोगों से काम कराया जाता है।
जी फर्जी
ये कौन लोग हैं जो आप लोगों से टारगेट करवाते हैं और कौन लोग हैं जो आप लोगों के ऊपर दबाव डालते हैं कि आप केस ला के पंद्रह केस, बीस केस ला कर दो, तभी तुम्हारी सैलरी मिलेगी, पूरी मिलेगी, नहीं तो आपकी सैलरी काट दी जाएगी।
जिस संस्था के अधीन हम कार्यरत हैं वो हमारे अधिकारी होते हैं वही।
कौन कौन सी ऐसी संस्था जिसके किसके संस्था
जी वी के हमारा है, जी वी के हमारा ही संस्था।
जीवीके एमआरआई संस्था के अंतर्गत आप लोग काम करते हैं और वहाँ पे जो भी बड़े अफसर जहाँ पे जो भी अधिकारी बैठे हैं, उन लोगों का एक टारगेट होता है कि आप पंद्रह से बीस केस लेकर ला कर दो, और तभी आपको पूरी सैलरी मिलेगी।
जी जी। जी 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 जी।
तो फिर आपको इतनी जब सैलरी आपके महीने में कट जाती होगी पंद्रह से आप कितना बता रहे थे सैलरी आपकी?
कभी पाँच हज़ार कभी आठ हज़ार कभी दस हज़ार। कोई सही कोई सही नहीं नहीं पाँच दस हज़ार तो सैलरी है।
कट जाती है।
कभी पाँच हज़ार मिलेगी कभी सात हज़ार कभी छः हज़ार।
मतलब दस हज़ार सैलरी में कभी पाँच हज़ार कट जाता है कभी चार हज़ार कट जाता है। तो ये तो काफ़ी मतलब अपना जीवन यापन फिर कैसे करते होंगे आप लोग? पूरा महीना आप लोग चौबीस घंटा देते हैं और पूरे तीस दिन देते हैं और उसके बाद आपको पता चलता होगा कि हमारी सैलरी कट गई है तीन हज़ार चार हज़ार रुपये तो फिर कैसे अपने परिवार के सामने जाते होंगे और कैसे अपना जीवन यापन करते हैं आप लोग?
जी जीवन यापन हमारा बहुत मुश्किल से चल रहा है हम बहुत परेशान हो गए हैं। अब आप बहुत ही परेशान होने के नाते ही आम जो है आज इकट्ठा होकर हम लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं।
सबकी मांग यही है जो जो आप जितने भी लोग बैठे हैं यहाँ पे सब आप लोगों की सभी सभी की मांग यही है। क्या मांगे है आपकी? खड़े हो जाइए आप लोग।
सर मांगे हम लोग की यही है कि ठेका प्रथा समाप्त किया जाए एन एच एम में हमको शामिल किया जाए और जो फर्जी केस एम ए पी एम करा रहे हैं इनको समाप्त किया जाए।
अच्छा। कुछ महिलाएँ भी हैं हमारे सामने आकर बात करते हैं इनसे कुछ महिलाएँ भी हैं। यहाँ पे देखा जाए आप बताइए बिल्कुल यहाँ पे देखने लायक है। ये अब आप कैमरे में कैद करिए ये चीज़ कि छोटे छोटे बच्चों को लेकर यहाँ पे धरना प्रदर्शन पर बैठे हैं और हमारे शासन प्रशासन के लोग हैं जो देखने के लिए बिल्कुल आँखें ऐसे लगता है जैसे बहरे हैं और आँखें बंद करके बैठे रहते हैं कि कोई यहाँ पे आठ हज़ार, दस हज़ार की नौकरी करता है और उसके बाद वो चार दिन तक, आठ दिन तक, सोलह दिन तक का धरना देता है और तब जाकर उसको पेमेंट दी जाती है। वो भी नाम, पेमेंट के नाम पे मात्र दस हज़ार रुपये, कभी उसमें से भी काट दिया जाता है पाँच हज़ार रुपये। तो काफ़ी दैनिक स्थिति है अगर देखा जाए इन लोगों से। क्या मांगे हैं आप लोगों की? कुछ महिलाएँ हैं यहाँ पे बात करते हैं।
हम लोग को एनआरएचएम में शामिल किया जाए, ठेका प्रथा बंद कर दिया। हम लोग छोटे छोटे बच्चों को लेकर के भी ड्यूटी करते हैं। उसके बाद भी हम लोग को बारह घंटा ड्यूटी करवाई जाती है, आठ से आठ बजे रात तक, सुबह आठ से आठ बजे रात तक करवाई जाती है, आठ घंटे तक। मीरा सिंह, मेरा नाम मीरा सिंह है।
तो आप ये जब आप ड्यूटी करवाई जाती है, छुट्टी मिलती है कि नहीं आप लोगों को?
छुट्टी नहीं मिलती है, छुट्टी चार दिन की छुट्टी मिलती है, वो भी कभी हम लोग को बहुत प्रयास करते हैं तब छुट्टी मिलती है, नहीं तो नहीं मिलती है।
प्रयास करने के बाद छुट्टी मिलती है।
प्रयास करने के बाद छुट्टी मिलती है।
सैलरी में क्या है आप लोगों की तनख्वाह समय से आ जाती है कि नहीं आती है?
नहीं, पर नहीं आती है,
सैलरी समय से भी नहीं आती।
नहीं आती। हम लोग वो बहुत मुश्किल से हम लोग का या जीवन यापन करते हैं, किसी भी कीमत पर हम लोग किसी प्रकार से नहीं यापन हो पा रहा था, तब आज हम लोगों का लास्ट निर्णय निकला है कि हम लोग धरना करें।
तो कैसे आप लोग अपना जीवन यापन करते हैं फिर?
तो धरना करने की जो उम्मीद हमें इसी वजह से
यहाँ पे देखिए एक बच्चे, एक और है महिला यहाँ पे अपना बच्चे को लेकर आई हैं और यहाँ पे आप बच्चे को लेकर आई हैं धरना में। आपको पता नहीं है कि कोरोना जैसी बीमारी और बच्चे को धरना पे लेके आई हैं। तो ये बिल्कुल ये सही नहीं है, आप धरना देना ठीक है, मगर बच्चे को धरना पे लेके आना आपके घर पे कोई है नहीं का?
नहीं है।
कोई नहीं है। और आप नौकरी भी करती हैं, बच्चे को संभालती हैं, तो क्या मांगे हैं आप लोगों के? का काहे लिए बैठी हैं यहाँ पे, का मांग है?
ठीक है प्रथा हटाया जाए एन एच एम में डाला जाए इसको।
हाँ। अच्छा।
हाँ सब सैलरी भी बढ़ाया जाए सर।
और
और फर्जी केस हटाया जाए।
फर्जी केस ये एक चीज सामने आ रही है बार बार, ये स्वास्थ्य विभाग पर वैसे भी आरोप लगता रहा है। सबसे भ्रष्टाचार अगर देखा जाए, सबसे अधिक अगर सरकार खर्चा करती है तो वो स्वास्थ्य विभाग पे खर्चा करती है, और सबसे बुरे हाल अगर देखा जाए तो स्वास्थ्य विभाग का है। ये गजब का भाई तर्क है हमारे देश में और हमारे प्रदेश में। हर सरकार आती है, बड़ा बड़ा बजट बनाती है, बड़ा बड़ा बैनर तो लगाए जाते हैं, विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है, विश्व स्थापना दिवस मनाया जाता है, विश्व कल्याण दिवस मनाया जाता है और बड़े बड़े पोस्टर पर इतने खर्चे किए जाते हैं। मगर जो लोग काम, ये देखने को चीज़ है कि बड़े बड़े पोस्टर पर खर्चे होंगे बड़े बड़े गाड़ियों पे बड़े बड़े अधिकारियों के पैसे देने पे कोई दिक्कत नहीं होती है। कमीशन, दवाइयों के कई ऐसे केसेस सामने आते हैं जिन पर कमीशन का बहुत बड़ा खेल कालाबाजारी होती है। मगर इन लोगों को आठ हज़ार और दस हज़ार के रुपये में भी उसमें से तनख्वाह काट ली जाती है। कितना बुरा हाल है इन लोगों का। और वाकई में इन लोगों को देखने के बाद लग रहा है, अगर ये परेशान नहीं होते तो यहाँ पे नौकरी छोड़कर अपना और वो तीन सौ रुपये, चार सौ रुपये जिनको ये दिहाड़ी मिलता है, वो छोड़कर यहाँ पे धरना दे रहे हैं। तो काफ़ी बुरा है, शासन प्रशासन को इस पर बिल्कुल अमल करना चाहिए। और इन लोगों को आप लोग यहाँ पे धरना दे रहे हैं, क्या मांगे हैं आप लोगों के?
जी हम लोग को मेन मांगे हैं कि ठेका प्रथा बंद की जाए और एन में डायरेक्ट शामिल किया जाए और फर्जी केस मेन मुद्दा है फर्जी केस बंद कराया जाए।
फर्जी केस का एक सामने आ रहा है फर्जी केस फर्जी केस हमेशा एक यही बात आती है फर्जी केस करवाया जाता है गाड़ियों को एंबुलेंस को दो दो सौ ढाई ढाई सौ किलोमीटर इनसे दौड़वाया जा रहा है। तो ये बिल्कुल बहुत ही गलत है और काफ़ी दुखदाई है और काफ़ी ये बुरा समाचार है यहाँ पे शासन और प्रशासन के लिए। ये बिल्कुल देख सकते हैं हमारे चैनल के माध्यम से भी ये बातें सामने आ रही हैं। आप लोगों का सबका मांगे यही है। ये आप लोगों का सबकी मांगे क्या है? आप लोग की क्या किस लिए यहाँ पे धरना दे रहे हैं आप लोग?
सर हाँ एच एन एम में शामिल किया जाए और फर्जी केस बंद किया जाए पूरा।
फर्जी केस में उतना हम लोग की सैलरी निकल जाएगी।
जी।
जितना फर्जी केस में हम लोग फूंकते हैं डीजल उतने में हमारी सैलरी निकल जाएगी।
बिल्कुल यहाँ पे भाई साहब एक कितना अच्छा सुझाव दे रहे हैं। क्या नाम है आपका?
राजकमल यादव।
राजकमल यादव का कहना है कि जितना हम लोगों से एंबुलेंस को फर्जी दौड़वाया जाता है, अगर उस फर्जी एंबुलेंस को न दौड़वा कर अगर हम लोगों के सैलरी पर ध्यान दिया जाए, ये बात बिल्कुल नोट करने वाली है। और शासन प्रशासन को जो भी बड़े अधिकारी हैं उनको अमल करना चाहिए कि जो गाड़ियाँ पच्चीस पच्चीस चालीस चालीस एंबुलेंस जो ढाई ढाई सौ किलोमीटर दौड़ती हैं और उसके जगह पे अगर उनको न दौड़ाकर इनकी सैलरी में वो पैसा अगर ऐड किया जाए तो इनके दिन सुधर जाते और यहाँ पे आंदोलन नहीं कर रहे होते। बिल्कुल आप देख रहे हैं टीवी ट्वेंटी फोर, मैं संजय यादव, नमस्कार।